Hello dosto, आप सबका फिर से एक बार एक नए वीडियो में स्वागत है। सो दोस्तों, आज हम Shelcal 500 mg tablet के बारे में फुल जानकारी बताने वाले हैं। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे कि भाई ये जो tablet है ये आखिरकार कौन सी समस्याओं में आपको उपयोग करनी है और कब लेना है, कैसे लेना है, कितने दिनों तक लेना है और इसको लेने से क्या नुकसान हो सकते हैं। तो दोस्तों पूरी जानकारी इस video में मिलेगी, इसलिए video को पूरा देखें। अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो subscribe कर लीजिए और subscribe करके अपना प्यार ज़रूर दिखाएं, क्योंकि हम ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड video लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे। तो चलिए video को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, हम सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो Shelcal 500 mg tablet है ये आपको मेडिकल स्टोर पर भाई जो है वो कितने रुपए में मिल जाती है और यह tablet आपको आसानी से मेडिकल स्टोर पे आपको एक सौ उन्नीस रुपये की पंद्रह tablet मिल जाती है। और यह दवाई बहुत बढ़िया और ब्रांड जानी मानी दवा है। और बात करते हैं इसके कॉम्पोजिशन के बारे में। तो भाई इस tablet में मुख्य रूप से कैल्शियम 500 mg मिला है और विटामिन डी थ्री अढ़ाई सौ इंटरनेशनल यूनिट मिला हुआ है। चलिए दोस्तों, अब आगे बात करते हैं इस Shelcal 500 mg tablet के उपयोग के बारे में। तो इस tablet का उपयोग मरीजों में हड्डियों से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। अगर किसी को विटामिन डी थ्री की कमी हो गई है या शरीर में कैल्शियम की कमी हो गई है तो उसे ठीक करने के लिए इस tablet का उपयोग किया जाता है। और साथ में ये जो कैल्शियम की tablet है, ये जो कंडीशन है वो ऑस्टियोपोरोसिस की कंडीशन में दिया जाता है। फिजिकली क्या होता है कि आपकी जो बोन होती है यानी कि हड्डी होती है वो ब्रिटल हो जाती है, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है, तो इसमें इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इस दवा का उपयोग रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया में भी किया जाता है। इसमें जो आपकी हड्डी है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है या नरम मुलायम हो जाती है और इसमें दर्द मरोड़ शुरू हो जाता है। और साथ ही साथ भैया जो हड्डी है वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। तो ये सब समस्या शरीर में कैल्शियम की कमी से होता है। तो ऐसे कंडीशन में इस tablet का उपयोग डॉक्टर द्वारा किया जाता है। अगर आपके शरीर में विटामिन डी थ्री की कमी हो जाती है, आपके जो पेट है वो भोजन की नली होता है या लीवर कमज़ोर हो जाता है और आपके जो आंत है वो ठीक तरीके से इसको एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है, या फिर आप हैं जो धूप नहीं लेते होंगे, तो इन सभी कंडीशन में जो है calcium and vitamin D three भाई आपको जोड़ों से संबंधित तो प्रॉब्लम होती है। जिनका उम्र 40 साल से ऊपर है उनके घुटनों में दर्द होना, पसलियों में दर्द होना, पैरों में दर्द होना, मांसपेशियों में थकान बनी रहना, तो यह सारी समस्याएं होती हैं। तो अब इस दवाई को वहाँ पर उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों अगर किसी को गठिया की समस्या है तो उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है और यह दवाई इसके लिए बहुत हेल्पफुल है। चलिए दोस्तों, अब आपको फटाफट बताते हैं कि आखिरकार इस Shelcal 500 mg tablet को कैसे लेना रहता है? तो दोस्तों, इस दवा को अक्सर ऑर्थोपेडिक डॉक्टर ही देते हैं, जो हड्डी और नस के डॉक्टर होते हैं वही डॉक्टर इसको सलाह देते हैं। और इसको देने से पहले डॉक्टर मरीज का एज, बॉडी वेट और क्या समस्या है ये सब देख कर देते हैं। तो भाई इस tablet को डॉक्टर द्वारा ही आपको दिन में एक से दो बार इस tablet को एक एक tablet दिया जाता है और इस tablet को खाना खाने के बाद सलाह देते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से आप इसका सेवन कर सकते हैं या तो फिर आप किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह लेकर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस Shelcal 500 mg tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों इतनी जल्दी इस दवाई का उतना साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, अगर होता भी है तो इस दवा को लेने से बचें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें, तब जाकर इस दवा का उपयोग करें। तो दोस्तों यही था आज का टॉपिक Shelcal 500 mg tablet के बारे में। I hope दोस्तों तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों आप लोगों ने Shelcal 500 mg tablet के बारे में जाना, तो आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी? अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए। अगर आपके मन में किसी प्रकार के क्वेश्चन हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।